हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 27 October 2021 की इम्पोर्टेंट न्यूज़ जो है The Hindu से हम लोग उनको डिस्कस करेंगे। आप इसकी Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। देखिए, फ्रंट पेज पे एक मेन टॉपिक है जो इसके अंदर डिस्कस किया गया है और ये है पिगासस स्पाईवेयर को लेकर। जिन लोगों को नहीं पता मैं बता दूं, पिगासस स्पाईवेयर को लेकर यानी इसको लेकर बहुत सारा डिबेट पार्लियामेंट का जब मानसून सेशन चल रहा था उस दौरान भी देखने को मिला कि क्या भारत सरकार ने एक तरीके से सर्विलेंस करवाई है या जासूसी करवाई है। उसको लेकर बहुत सारी पिटीशन सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है वो फाइल करी गई थी। उसी केस में सुप्रीम कोर्ट अपना ऑर्डर जो है वो आज रिलीज़ कर सकती या अपना आदेश जिसको बोल सकते हो उसको सुना सकती। पिगासस स्पाईवेयर का ये पूरा इश्यू था और इसके अंदर पिटीशन के अंदर एक बेसिकली इंडिपेंडेंट पैनल क्या इस पूरे एलिगेशन यानी सरकार पर जो एलिगेशन लग रहे हैं कि क्या आपने स्पाई करवाई, क्या आपने जासूसी करवाई, उन सब चीज़ों का एनालिसिस करेगी। इसके अलावा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यहाँ पर इन्होंने बोला we thought the government would file a counter affidavit, यानी जो इस पर डिस्कशन हो रहा है उसको लेकर सरकार एक एफिडेविट फाइल करिए, बट अब हमें क्योंकि इंट्रीम ऑर्डर पास करना है वो ये पास करें। इंट्रीम ऑर्डर का मतलब होता है टेम्परेरी ऑर्डर, ठीक है। इसी कॉन्टेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट की बेंच, जब सुप्रीम कोर्ट की बेंच मेंशन करते हैं तो उसमें ओड नंबर में जजेज होते हैं, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 13 तक हो सकती है, उससे ज़्यादा भी हो सकती है। मेनली 13 कोई बहुत बड़ी बेंच माना जाता है। तो इस बेंच में 3 जज हैं, ठीक है। ये 3 जज डिसाइड कर रहे हैं कि क्या इसमें डिसीजन लिया जाए। भारत सरकार पर एलिगेशन लगाया गया कि इजराइल बेस्ड पिगासस सॉफ्टवेयर को हायर किया गया, जिसके बाद बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं, पॉलिटिकल लोग हैं या अलग-अलग लोगों के अकाउंट्स के जो है ये सर्विलेंस किया गया। इसी चीज़ को लेकर सुप्रीम कोर्ट में पूरी पिटीशन है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर सरकार का एक अपना ओपिनियन है और जिन्होंने पिटीशन फाइल करी उनका एक अपना ओपिनियन है। सरकार इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में क्या बोल रही है या जुडिशरी का क्या ओपिनियन फिलहाल के लिए है, तो इस टाइम जो 3 जजेस की बेंच है जिसमें चीफ जस्टिस रमन्ना है, जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस हिमा कोहली, उन्होंने बोला कि सरकार जो है इस इश्यू को लेकर beating around the bush, beating around the bush का मतलब क्या होता है, मान लेते हैं कि ये एक वर्ड है, ये ब्लू कलर का आप देखेंगे, इसके चारों तरफ घूमना, लेकिन एग्जैक्टली हमें फोकस करना इस वाइट वाले पे, यानी आसपास आप घूम रहे हैं लेकिन मेन मुद्दे पर आप बात नहीं कर रहे हैं। अब सरकार की तरफ से बोला गया कि आ, हम लोग ये पूरा का पूरा इशू जो है बहुत ही सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है और इसमें एक तरीके से बोल सकते हैं कि नेशनल सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज़ होने वाली सिचुएशन होगी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम लोग इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं शेयर कर सकते। इसके बाद यहाँ पर बताया गया, जब सरकार से पूछा गया कि जो सॉलिसिटर जनरल साहब है तुषार मेहता कि बताइए सरकार का क्या जवाब है, तो उन्होंने कहा कि इसको यूज़ किया गया नहीं यूज़ किया गया इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं दी जा सकती, बहुत ही सेंसिटिव है और ये एक तरीके से नेशनल सिक्योरिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ होगा। लेकिन यहाँ पर यह भी बोला गया कि ये, अ, टेररिस्ट को अलर्ट करेगा। इनके अलावा इन्होंने सजेशन दिया कि एक एक्सपर्ट कमेटी होगी जो इंक्वायरी कर सकती है और इसमें ये इंश्योर किया जाएगा कि जो भी एक्सपर्ट कमेटी के अंदर होगा उसका सरकार से कोई रिलेशन नहीं होगा। इसी कॉन्टेक्स्ट में जर्नलिस्ट, एक्टिविस्ट, मिनिस्टर, पार्लियामेंट्रियन, जिन लोगों के भी, अ, सर्विलेंस को लेकर न्यूज़ में आई थी उन सबको लेकर यहाँ पर ये बोला गया कि भाई एक प्रॉपर इंक्वायरी हो। और फाइनली सुप्रीम कोर्ट अपना इंटरिम ऑर्डर इस पूरे इशू को लेकर रिलीज़ करने वाला है। और इसको लेकर जो सरकार बार बार बोल रही है कि बहुत ही सेंसिटिव इशू है, इम्पोर्टेंट इशू है। और इन सब के अलावा यहाँ पर दो बड़ा इशू है कि एक तरफ नेशनल सिक्योरिटी है, दूसरी तरफ राइट टू प्राइवेसी है या प्राइवेसी का जो कंसर्न, इन सब के बीच में कैसे बैलेंस एस्टेब्लिशमेंट करेगी सरकार या, अ, जुडिशरी कैसे अपना एक जजमेंट देगी, ये अपने आप में इम्पोर्टेंट है। दूसरा, फ्रंट पेज पे भी एक टॉपिक बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, एनपीआर वाला, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्ट्रेशन वाला। तो इसके अंदर जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनको लेकर काफ़ी ज़्यादा डिबेट बोल सकते हैं, कंट्रोवर्शियल बोल सकते हैं कि कंटेंट, अ, कंटेंशियस ये इश्यूज़ है। और इसके अंदर क्वेश्चन क्या पूछे जा रहे हैं, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्ट्रार के अंदर mother tongue, place of birth of father and mother और लास्ट टाइम आप कहाँ पर रहते थे, वो सारी चीज़ें देखने को मिलती है। कुछ जो लोग विरोध करते हैं कि भाई ये एनआरसी यानी national register of Indian citizen, citizenship rule 2003 के का एक फर्स्ट स्टेप की तरह इसको देखते हैं कि एनपीआर के बाद जो अगला स्टेप होगा वो होगा एनआरसी। एनआरसी को लेकर अगर आप देखेंगे असम में भी काफ़ी ज़्यादा डिबेट है कि बहुत सारे लोगों को सिटीजनशिप के राइट नहीं मिले और बहुत सारे लोग जो अभी भी एक्सक्लूसिव है या उनको इंक्लूड नहीं किया गया। 14 पैरामीटर इसके अंदर है। अगर आप देखेंगे, अगर आपके पास पासपोर्ट है तो passport number, relationship to head of the family, whether divorce, widow और सेपरेटेड, मदर टंग क्या है, non worker, cultivator, labourer, government employee है या डेली वेजेस पर काम करते हैं, वो सारे सवाल आपसे पूछे जा रहे हैं। Aadhaar, mobile phone, voter ID, driver licence number, ये सारे सवाल आपसे पूछे जाएंगे इस पर्टिकुलर, अ, टॉपिक के अंदर। इनके अलावा ये क्योंकि इन्फॉर्मेशन बहुत ही क्रूशियल और इम्पोर्टेंट है, अगर आप एनपीआर की अगर हम बात करते हैं या बिल्कुल सिमिलर नज़र आता है सेंसस या जनगणना के अकॉर्डिंग 1948 का जो सेंसस एक्ट है उसका सेक्शन 15 ये बोलता है कि जो डेटा कलेक्ट किया जाएगा ये केवल एडमिनिस्ट्रेटिव, अ, लेवल्स पर ही इसका रिलीज़ किया जाएगा या इसको यूज़ किया जाएगा। लेकिन एनपीआर के बारे में होम मिनिस्ट्री बोलती है कि इसको सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के साथ शेयर किया जाता है ताकि वेलफेयर स्कीम जो है इंडिविजुअल लेवल पर बनाई जा सके। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसको लेकर डिबेट है। एनपीआर के बारे में बताया गया कि इसमें 119 करोड़ लोगों का डेटा अभी तक कलेक्टेड है और ये इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेस है, राइट। तो आने वाले टाइम में इस, इसको लेकर भी आपको पॉलिटिकल लेवल से लेकर अलग-अलग लेवल पर विरोध देखने को मिल सकता है, क्योंकि बहुत ही सेंसिटिव एक टॉपिक है कि national population registration, national register of citizen और सेंसस को लेकर हालांकि कोई इशू नहीं है। सेंसस एक पार्ट है जो डिकेडल जनगणना होती है, दस सालों में एक बार जनगणना हमें देखने को मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर अभी देखेंगे आप कोवैक्सीन को लेकर अभी भी डब्ल्यू एच ओ ने परमिशन नहीं दी है या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अभी तक उसको परमिशन नहीं दी। भारत सरकार लगातार कोशिश कर रही है कि जो भारत बायोटेक है उसको एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट के अंडर एमरजेंसी यूज़ लिस्टिंग में ऐड किया जाए, क्योंकि 19 तारीख को ही हमने एक सबमिट किया था, लेकिन अभी भी डब्ल्यू एच ओ बोल रहा है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा डेटा की रिक्वायरमेंट है। तो ये पूरी चीज़ें जिसको लेकर काफ़ी ज़्यादा डिबेट आर्ग्यूमेंट भी है और भारत के बहुत सारे लोग जो खासकर स्टूडेंट या वर्कर जो काम करते हैं वो वेट कर रहे हैं कि एक तरीके से इसको अप्रूवल मिले और इसको लेकर डिस्कशन हो। अब अगर आप देखेंगे वर्ल्ड अफेयर पर, बहुत ही छोटा सा ये वीडियो है, 10-12 मिनट का ही होगा। फॉरेन अफेयर में या वर्ल्ड अफेयर में इस टाइम दुनिया भर में क्या चीज़ें चल रही है उसको लेकर ये एक आर्टिकल डिस्कस करता है। चाइना के जो फॉरेन मिनिस्टर है वो तालिबान में जो दोहा, इनका दोहा के अंदर इनका ऑफिस है, वहाँ पर बातचीत करी और इन्होंने अपने सपोर्ट को ऑफर किया। इनके अलावा तालिबान ने कहा कि चाइना के प्रति उनके रिलेशन जो वो फ्रेंडली रहेंगे और ये रिजीम जो है अपनी चॉइस के साथ या इनके साथ हमारे रिलेशन जो है वो स्ट्रॉन्ग होने वाले हैं। ठीक है, तो एक सिंपली एक चीज़ें बोली गई है। इसके बाद most important South China Sea को लेकर चाइना एक मीटिंग को ऑर्गेनाइज कर सकता है और यहाँ पर आसियान कंट्रीज़ के साथ साउथ चाइना सी में जो नेगोशिएशन को लेकर हो, कोऑपरेशन को लेकर हो या कोलैबोरेशन, फ्रेंडशिप, पीस, इन सब टॉपिक को लेकर साउथ चाइना सी में एक इम्पोर्टेंट समिट हो सकती है, राइट। तो आसियान कंट्रीज़ के साथ जितनी भी टेन कंट्रीज़ है इसके साथ चाइना जो वो डिस्कशन कर सकता है। साउथ चाइना सी वो जगह है जहाँ पर लगातार डिबेट आर्ग्यूमेंट्स भी होते हैं, क्योंकि ये बहुत ही सेंसिटिव एरिया है और एक स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस का एरिया भी है। यहाँ पर मैरीटाइम डिस्प्यूट से लेकर अलग-अलग तरह के डिस्प्यूट भी देखने को मिलते हैं और यहाँ पर जो अलग-अलग लेवल पर अगर आप देखेंगे प्रेजेंस देखने को मिलेगी, बार-बार यहाँ पर एक्सरसाइजेज होती है। तो एक बहुत ही सेंसिटिव, बहुत ही स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस का एक एरिया जहाँ पर चाइना चाहता है कि आसियान कंट्रीज़ के साथ डिस्कशन हो। इसके अलावा छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन जैसे यहाँ पर सूडान के जनरल ने जो पावर ग्रैब करी है या मिलिट्री रूल एस्टेब्लिशमेंट किया है, वो ये कह रहे हैं कि भाई हम इस पावर को डिफेंड करते हैं, इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे। ईरान ने ब्लेम किया कि साइबर अटैक हुआ और फ्यूल सप्लाई को लेकर वहाँ पर अफेक्शन हुआ या अफेक्टेड हुआ है।
इसके बाद जो बिजनेस पेज है, जो लास्ट पेज अगर आप देखेंगे उसमें एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, वो है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट bank. उन्होंने बोला कि हम लोग भारत को क्लाइमेट रेजिलेंस के लिए फ़ंड जो है देंगे, लेकिन भारत को अपना हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज़्यादा मजबूत करना पड़ेगा। इसी चीज़ को लेकर एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट bank के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने कहा कि 2030 तक ये bank जो है क्लाइमेट चेंज को लेकर भारत में 50 बिलियन डॉलर का फंड जो है वो देगा। और इसको लेकर इसके अलावा भारत जो है वो सप्लीमेंट एफर्ट्स लगातार पहले भी कर रहा है और इससे पहले भी एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट bank ने फंडिंग करी है। इसके अलावा यहाँ पर ये बोला गया कि इंश्योर करिए accountability, trans, transparency in quality of operation and investment. ये हमने इंश्योर करी, ये बोला गया यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा कि हमने इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के अंदर खासकर जो प्राइवेट सेक्टर है या कैपिटल मोबिलाइजेशन है या ग्रीन डेवलपमेंट, इन सब में ये चीज़ें सारी इंश्योर करी है। इनके अलावा एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट bank कई तरह के प्रोजेक्ट में भारत को मदद कर रहा है। जो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट bank के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने कहा कि हम देखते हैं कि भारत काफ़ी तेज़ी से प्रोग्रेस कर रहा है, कोविड नाइन्टीन से उभर रहा है और आने वाले टाइम में भी इंफ्रास्ट्रक्चर में और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो और हेल्थ केयर सिस्टम और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज़्यादा मजबूत किया जा सके, इसको लेकर कुछ चीज़ों को डिस्कशन किया गया। देखिए, ये बहुत ही छोटा सा ये वीडियो है। कल जब हम ये वीडियो डिस्कस करेंगे तो प्रॉपर डिस्कस करेंगे, एक एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे। आज ये छोटा सा इसलिए है क्योंकि बहुत ज़्यादा डिले, बहुत ज़्यादा लेट वीडियो हो चुका है, इसलिए कल जल्दी होगा, टाइम पर होगा, एक्यूरेट होगा और बिल्कुल डिटेल में हम लोग एक एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे। Thank you all, जय हिंद।